हेलो एवरीवन, आज हम अपना नया topic meaning of business, professions and employment, इन तीनों का क्या मीनिंग होता है आज इस वीडियो में देखेंगे। और इस वीडियो में देखकर यहाँ से क्लियर कर लेके जाएंगे कि BUSINESS का मीनिंग क्या होता है, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट, इन तीनों का मीनिंग देख लेंगे। यह हमारा टॉपिक रिलेटेड है क्ला N C R T class 11 business studies की बुक्स से। मैंने पूरा business, business studies class 11 का बुक स्टार्ट कर दिया है, सब्जेक्ट स्टार्ट कर दिया है, वीडियोस डाल रहा हूँ उस टॉपिक, उस बुक की तरफ से, उस सब्जेक्ट की तरफ रिलेटेड हो, इसलिए चैनल के साथ जुड़े रहिए, सारी इन्फॉर्मेशन मिलती जाएगी। पिछले मैंने एक चैप्टर फिनिश कर दिया है, ये लास्ट टॉपिक है BUSINESS PROFESSION EMPLOYMENT। देखिए आज हम मीनिंग, मीनिंग देखेंगे इन तीनों का, BUSINESS PROFESSION AND EMPLOYMENT, और नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कंपैरिजन, BUSINESS प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट का कंपैरिजन देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। फर्स्ट हम देखेंगे BUSINESS का meaning. Business, business is an economic activity which involves purchase and sale of goods and services with a view to earn profit and to satisfy the needs of the people. Business क्या है? BUSINESS एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी मतलब जिससे पैसों सा, पैसों में काम होता है, जिसका पैसों में काम होता है, और इन्वॉल्व्स जो, जो BUSINESS में इन्वॉल्व्स होता है purchase and sale of goods and services. Goods and services जो गुड्स एंड सर्विसेज रहते हैं उसका प-, बेचना और ख़रीदना होता है, क्यों? प्रॉफिट कमाने के लिए, और साथ ही साथ इसके साथ साथ कस्टमर्स की नीड सेटिस्फाई करने के लिए। समझ गए BUSINESS का मीनिंग। BUSINESS का मतलब, BUSINESS का मतलब एक जो पैसे कमाने की, पैसे कमाने की चीज़ है जिसमें परचेज एंड सेल होता है गुड्स सर्विसेज का पैसे कमाने के लिए, with a view to earn profit. समझ गए? ये चार पॉइंट्स याद रख लीजिए कभी भी BUSINESS का मीनिंग लिख रहे हैं तो। Business is an economic activity पहला तो, और दूसरा है परचेज एंड सेल्स होता है, और तीसरा अर्न प्रॉफिट, और चौथा satisfy the needs of people. ये चार पॉइंट्स याद रख लीजिए जब आप BUSINESS का मीनिंग लिख रहे हैं। समझ गए BUSINESS का मीनिंग? कौन सा एग्जांपल ले लिए BUSINESS का, BUSINESS का कौन सा भी एग्जांपल आता है, या तो फिर छोटा शॉप की शॉप, शॉप होंगे किराना, या तो फिर बड़े से बड़ा मॉल होंगे शॉपिंग मॉल, ये सब BUSINESS के अंदर आता है। समझ गए? सेकंड देखते हैं हम प्रोफेशनल। प्रोफेशनल किसे कहते हैं? प्रोफेशनल किसे कहते हैं वो देखते हैं। Professional includes those activities which require special knowledge and skill to be applied by individual in their occupation. Profession एक उसे कहा जाता है जिसे प्रोफेशन एक आदमी को कहा जाता है जिसमें एक जो वो काम करता है उस, उस, उस काम में उसको स्पेशल नॉलेज रहना और स्पेशल स्किल्स रहना उस काम करने में, उसी को ही प्रोफेशनल कह, कहा जाता है। समझ गए? एक आदमी को उसके काम में स्पेशल नॉलेज रहना और स्पेशल स्किल्स रहना, उसे ही उसको प्रोफेशनल कहा जाता है।
Such activities are generally subject to the guidelines और codes of conduct laid down by the professional bodies. अब जो प्रोफेशनल्स रहते हैं, जो प्रोफेशनल्स रहते हैं, प्रोफेशनल किस किस हिसाब से काम करते हैं मालूम? उनको जो प्रोफेशनल बॉडीज रहती है उनके, मैं आगे समझाऊँगा। प्रोफेशनल बॉडी बॉडी के रूल्स और रेगुलेशन के हिसाब से, जो रूल्स और रेगुलेशन उसके, उनके बोर्ड बनाते हैं, उसी के हिसाब से वो अपना प्रोफेशनल्स फॉलो करते हैं। जैसे for example, doctors are engaged in the medical medical profession and are subject to the regulation of the Medical Council of India. Medical Council of India क्या है मतलब? उसी हिसाब से, उसी हिसाब से आप मेडिकल काउंसिल के हिसाब से आपको पढ़ने के लिए नोट्स आएँगे, और तो फिर जो जो भी नया टैबलेट आप इन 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 ये निकाल रहे, उस, उसी को वहाँ पर पहले टेस्ट होकर आप टैबलेट निकाल सकते हैं, उसी को मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया कहते हैं। अब वो मेडिकल काउंसिल, आप कौन सा भी कौन सा भी डॉक्टर है, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के हिसाब से ही काम करेगा। समझ गए? PROFESSION का मतलब, PROFESSION का मतलब एक, एक आदमी को, एक आदमी को उसके जो काम रहता उसमें स्पेशल नॉलेज और स्पेशल स्किल्स रहना उस काम करने के लिए, उसे ही PROFESSION कहा जाता है। समझ गए? अब एम्प्लॉयमेंट का मीनिंग देखते हैं। Employment, employment refers to the occupation in which people work for others and get remunerated in return. Employment मतलब कोई भी आदमी दूसरे के लिए काम करना, दूसरे के लिए काम करना और उसको रिटर्न में उसका पैसा मिलना या तो फिर कुछ तो रिटर्न मिलना, उसी को एम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। Those who are employed by others are known as employees. अब जो भी एक आदमी दूसरे के लिए काम कर रहा है, आदमी दूसरे के लिए काम कर रहा है, तो वो आदमी एम्प्लॉयज़ हो गया, एम्प्लॉय हो गया, एम्प्लॉय हो गया, समझे? Thus people in which work in factories and receive wages and salaries are in the employment of the factory owners are the employees of the factory. जो भी फॉर एग्जांपल ले लेते हैं यहाँ पर, आप कोई से पीपल फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, समझो फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, तो उनको रिटर्न सैलरीज मिलेंगे, अगर रोज़ का रोज़ हो तो वेजेस मिलेंगे, ये तो पक्का है, वेजेस मिलेंगे। अब जो जिस फैक्ट्री के लिए वो काम कर रहे हैं उस फैक्ट्री के लिए वो एम्प्लॉयमेंट है, समझ गए? जिस फैक्ट्री में वो काम कर रहे हैं उसके लिए वो एम्प्लॉयमेंट है, और जो ओनर के लिए वो काम कर रहे हैं वो ओनर के एम्प्लॉयज़ है, समझ गए? फैक्ट्री में काम कर रहे हैं तो फैक्ट्री के एम्प्लॉयमेंट है वो, अब जो ओनर के लिए काम कर रहे हैं उसके लिए एम्प्लॉयज़ है वो।
समझ गए? चलिए यहाँ पर आज ने हमने इस वीडियो में क्लियर कर लिया है कि BUSINESS और PROFESSION AND EMPLOYMENT का मीनिंग क्या है। चैनल के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो कंपैरिजन देखेंगे तीनों का, तीनों के बीच में कंपैरिजन कैसे स्टार्टअप होता है, कैसे प्रॉफिट मिलता है, कैसे प्रॉफिट कमा सकते हैं, कैसे रिस्क होगा इसमें, ये सब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर लीजिए कोई सा भी डाउट है तो, और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.